हेलो एवरीवन, आज हमें करना है चैप्टर 6 का Theorem 6.1, ठीक है। जो Theorem 6.1 है इसको हम बेसिक्स प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम या Thales Theorem भी बोलते हैं, जो कि most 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 important theorem है ये। और ये बोर्ड एग्जामिनेशन में आने के मोर देन 90% चांसेस होते हैं, इसलिए इसको बहुत ही केयरफुल देखेंगे और एंड तक वॉच करेंगे, आपको सारी बातें समझ में आपको आएगी। जैसा कि मैंने बताया कि ये थ्योरम जो है 6.1 मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप देखें, मेरे पास आर डी शर्मा की जो बुक है ये, ये बुक 2013 एडिशन की बुक है और अभी ईयर चल रहे हैं आपको, अ, 2020 चल रहे हैं, ठीक है ना। ये 7 साल पुरानी बुक है ये। उस वक्त देखिए कि ये कितने टाइम पूछे जा चुके हैं। 2002 में कंपार्टमेंट में पूछी गई थी, फिर 2005, 6, 7, 8, 9, 10, देखिए कंटिन्यूसली 6 ईयर ये क्वेश्चन, ये थ्योरम पूछे गए हैं। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही आपको? तो चलिए देखते हैं इसको, देखते हैं Theorem 6.1 में क्या गिवन है, पढ़ते हैं केयरफुली क्या गिवन है यहाँ पे। If a line is drawn parallel to one side of a triangle, क्या कह रहा है यहाँ पे, अगर एक लाइन को हम ड्रॉ करते हैं parallel to one side of a triangle, triangle के एक साइड से एक लाइन पैरेलल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा ए बी सी एक हमारा एक ट्रायंगल है, बी सी के पैरेलल में हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी ये वाली, ठीक है ना। तो, uh, if a line is drawn parallel to one side of a triangle, ठीक है ना, to intersect the other two sides in distinct points. यह कह रहा है जो लाइन हमने ड्रॉ किया बी सी के पैरेलल एक लाइन ये ड्रॉ किया है, ये जो लाइन है ना अदर टू साइड्स, तो अदर टू साइड्स क्या होगा, बी सी के पैरेलल तो ये हमने ड्रॉ कर दिया, तो अदर टू साइड हमारा क्या है, एक ए बी है और एक ए सी है। तो ए बी को और ए सी को दो अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही है, वही यहाँ पे लिखा है intersect the other two sides in distinct point. एक साइड ए बी को डी पे कट कर रही है और ए सी को ई पे कट कर रही है, तो दो अलग अलग पॉइंट, डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट मीन्स होता है अलग अलग पॉइंट पे। The other two sides are divided in the same ratio, तो जो दो अदर साइड है वो सेम रेशियो में डिवाइड हो जाती है, मतलब ए डी अपॉन में डी बी वो इक्वल हो जाएगा ए ई अपॉन में ई सी के, ठीक है। इसको समझाऊंगा अभी, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे क्या गिवन है, given a triangle A B C, एक ट्रायंगल हमारा ए बी सी गिवन है, in which a line parallel to side B C, एक लाइन जो हमारा है ये बी सी के पैरेलल है, ठीक है ना। कौन सा लाइन, डी, जो कि बी सी से पैरेलल है। Intersect other two sides A B and A C, जो अदर दो साइड ए बी और ए सी को कट कर रही है, है ना, intersect other two sides A B and A C at D and E respectively. तो ए बी को डी पे कट कर रही है और ए सी को ई पे कट कर रही है। तो हमें क्या प्रूव करना है, टू प्रूव, हमें प्रूव करना है कि ए डी अपॉन में डी बी इक्वल होना चाहिए ए ई अपॉन में ए सी, है ना। तो यह लिखा है ना, आपको बार बार इससे बोला हूँ कि समझ में आ जाए। The other two sides are divided in the same ratio, same ratio में डिवाइड कर रही है, मतलब ए डी अपॉन में डी बी इक्वल होना चाहिए ए ई अपॉन में ए सी, ये प्रूव करना है, ठीक है, इतनी बातें। अब यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम कुछ कंस्ट्रक्शन का काम करेंगे। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा है कंस्ट्रक्शन में, ज्वाइन बी ई, पहले हमें क्या करना है, बी को ई से ज्वाइन करना है, एंड सी डी और सी को डी से ज्वाइन करेंगे। चलिए ज्वाइन कर लेते हैं यहाँ पे। तो हमने बी को ई से ज्वाइन किया, ठीक है ना, बी को ई से ज्वाइन करने के बाद फिर हमने सी को डी से ज्वाइन किया, ठीक है, इतनी बातें हमने ज्वाइन कर दिया। उसके बाद फिर देखें यहाँ पे आगे क्या बोल रहा है आपको, join B and C D and then draw D M perpendicular to A C. A C हमारा यहाँ पे है, तो इस ए सी पे डी से एक हमें परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। तो चलिए हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं, कहाँ पे, इस पे, ठीक है ना। और यहाँ पे देखें परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया ना मैंने, और हमने नाम क्या दिया है, डी एम, मतलब यहाँ से इस पे जा रहा है तो ये हमारा क्या है, एम है, ये एम है, ठीक है, इतनी बात है। <clears throat> तो डी एम को हमने ए सी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया and E N perpendicular to A B. अब ई से यहाँ पे एक एन ड्रॉ करेंगे जो ए बी पे परपेंडिकुलर होगा, ठीक है ना। तो समझेंगे, ई से यहाँ पे एक ड्रॉ करेंगे जो क्या है, है ना, ए बी पे क्या है, ये हमारा परपेंडिकुलर है, ये हमारा क्या है, ई एन, है ना, ई एन परपेंडिकुलर टू क्या हमारा ए बी है, तो ई एन जो है ए बी पे क्या परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है, इतनी बातें। अब इसके बाद ध्यान से यहाँ सारी बातें बिल्कुल ध्यान से समझनी है, ठीक है ना। Now area of triangle A D E, area of triangle A D E, देखिए यहाँ पे ए डी ई एक ट्रायंगल है, और ट्रायंगल क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। तो हाफ बेस हमने क्या लिया ए डी, और हमने हाइट को क्या लिया है ई एन, ई एन का हमारा है, ये हमारा ई एन है। ध्यान से समझेंगे, ए डी ई एक ट्रायंगल है, ए डी ई एक ट्रायंगल है, ठीक है। इस ट्रायंगल पे ये हमारा ए डी बेस कहलाएगा, क्योंकि ये हमारा इसमें 90 जा रहा है। अगर हाइट मैं ई एन लूँ, अगर आपके माइंड में आएगा सर आपने ट्रायंगल ए डी ई लिया है तो हाइट जो है ये भी तो डी एम परपेंडिकुलर, ये भी तो मेरा हाइट ही है, तो आपने इसको क्यों नहीं लिया, इसको मैं इसको भी लेंगे आगे मिलेंगे, ठीक है ना। अभी हमने हाइट क्या लिया है, ई एन लिया है, तो ए डी ई में अगर मैं इसको बेस लूंगा तो ये इसका क्या परपेंडिकुलर है, तो ये बेस हो गया, ये परपेंडिकुलर, इसकी क्या हो गई, हाइट हो गई। तो वही यहाँ पे triangle A D E half base into height, तब हाफ बेस हमारा क्या हो गया, बेस हमारा ये ए डी हो गया और हाइट हमारा क्या ई एन हो गया, ठीक है, इतनी बातें क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। Area of triangle A D E को शॉर्ट में हम क्या लिखते हैं, एरिया, यहाँ पर ट्रायंगल का साइन दे दें या न दे तभी चलेगा, है ना। Area of triangle A D E half A D into में ई एन, ए डी इंटू में ई एन जो था, इसको हमने फर्स्ट मान लिया, ठीक है ना। सिमिलरली सिमिलरली है ना, area of triangle B D, अब हम देखेंगे area of triangle B D, ये बी है, ये डी है और ये ई है। अब इस बी डी ई में ये बी डी हमारा क्या बेस है, इसकी हाइट कहाँ है भाई, इसकी हाइट भी हमारा ई एन है। देखिए हमने स्टार्टिंग में ही कहा था, <clears throat> स्टार्टिंग में क्या कहा था कि ई एन जो है ए बी पे परपेंडिकुलर है, जो ई एन है ये ए बी पे परपेंडिकुलर, ए बी पे, बात समझ में। और डी बी जो है ए बी का ही पार्ट है, और ए डी बी जो है, डी बी जो है ए बी का पार्ट है, और ए डी बी क्या हमारा ए बी का पार्ट है, है ना। जैसे कि इस वाले के लिए हमने ए डी लिया था, तो ए डी क्या था, ए बी का ही तो पार्ट है, और ई एन क्या है, परपेंडिकुलर किस पे है, ए बी पे है, तो ए बी पे मतलब ए बी का ये पार्ट हमारा ए डी भी है और डी बी भी है, ठीक है ना। बात समझ में आपको आ रही है। आप देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए एक ट्रायंगल आपका ये है, एक ट्रायंगल आपका ये है, परपेंडिकुलर हमारा क्या होता है, बिल्कुल ऐसी हाइट हो गई। अगर मेरी ट्रायंगल ऐसी हो, ट्रायंगल हमारी ऐसी हो, तो इसकी परपेंडिकुलर कहाँ होगा, परपेंडिकुलर यहाँ होगा ना। अब ऐसा तो नहीं कि आप अंदर कर दोगे, परपेंडिकुलर हमेशा 90 डिग्री ऐसा होता है। अब इसकी हाइट कहाँ है, बाहर निकल जाएगी। तो वही चीज़ यहाँ पे है। अगर ट्रायंगल हम किसकी बात कर रहे हैं, ट्रायंगल बी डी ई की बात कर रहे हैं, तो बी डी ई में ये तो हमारा बेस है, बट हाइट हमारा तो वही रहेगा ना, कौन सा, ई एन रहेगा। क्लियर है। इसलिए ट्रायंगल बी डी ई में हाफ बेस हमारा क्या है, हमारा बेस हमारा बी डी है, और हाइट हमारा क्या रहेगा, ई एन रहेगा। ठीक है, इतनी बात है। इसको हमने सेकेंड मान लिया। अब हम देखते हैं now area of triangle A D E. अब फिर से मैं ए डी ई ले रहा हूँ। पहले जब मैंने ए डी ई लिया था तो बेस को हमने ए डी लिया था, बेस को हमने ए डी लिया था। अब इस वाले में, सॉरी इस वाले में जब हम एरिया ले रहे हैं ए डी ई फिर से, अब बेस को मैं क्या ले रहा हूँ, E N, sorry A E, base को क्या ले रहा हूँ मैं, ए ई। अगर मैं बेस ए ई लूंगा तो हमारा परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, डी एम। फिर से बोलूँ, अगर मैं ट्रायंगल ए डी ई लूँ और इसका बेस ए ई ले लूँ तो परपेंडिकुलर क्या कहलाएगा, ये ये परपेंडिकुलर इसकी क्या हो जाएगी, हाइट। फॉर्मूला क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट। तब इस ए डी ई में अगर ये मेरा बेस है तो हाइट क्या कहलाएगा, डी एम, है ना। तो देखिए ए डी ई में हाफ बेस हमारा अगर ए ई है तो हाइट क्या हमारा डी एम है, इसको हमने थर्ड मान लिया। एंड अब इसमें आते हैं in triangle, in triangle D E C, D E C की बात करूं मैं तो डी ई सी का, तो ई सी हमारा क्या बेस है, क्योंकि ये जो डी एम है वो ए सी पे परपेंडिकुलर है, तो ए सी का ही ए सी पे परपेंडिकुलर है, तो जो ए ई है ए सी का पार्ट है और ई सी जो है वो भी ए सी का पार्ट है, और ए सी पे डी एम परपेंडिकुलर है तो ये परपेंडिकुलर ए ई के लिए भी होगा और ई सी के लिए भी होगा। तो अगर मैं ट्रायंगल ए ई सी की बात करूं तो ई सी हमारा बेस है, तो इसकी हाइट क्या हो जाएगी, डी एम।
है ना। तो इसलिए ट्रायंगल डी ई सी में, ट्रायंगल डी ई सी में हाफ बेस, बेस हमारा क्या है, ई सी है, और हाइट हमारा क्या है यहाँ पे, डी एम है, ठीक है। इसको हमने क्या मान लिया, फोर मान लिया। इसमें कोई परेशानी, आई होप कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद हमने क्या किया, फर्स्ट को सेकेंड से डिवाइड कर दिया, ये फर्स्ट है ये सेकेंड है, डिवाइड करेंगे तो area of triangle A D E divide में area of triangle B D E. अब area of triangle A D क्या है, हाफ है ए डी इंटू में ई एन, और बी डी ई जो हमारा है हाफ डी बी इंटू में ई एन, हाफ से हाफ कैंसिल, ई एन से ई एन कैंसिल, तो हमारा क्या बचा यहाँ पे ए डी अपॉन में डी बी, ये हमारा क्या हो गया, इसको हमने फाइव मान लिया। इसके बाद हमने थर्ड को फोर से डिवाइड किया, थर्ड को फोर से डिवाइड करेंगे तो ए एरिया अपॉन ए एरिया, फिर ए एरिया, एरिया की वैल्यू लिख दी यहाँ पे हमने, है ना। हाफ से हाफ कैंसिल हो गया, डी एम से डी एम कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या बचा ए ई अपॉन में ई सी, इसको हमने सिक्स मान लिया, ठीक है। अब एक बात याद रखेंगे, या आपने पीछे क्लास में पढ़ रखे हैं कि but area means area of triangle या triangle D B E, triangle D B E and triangle D E C, देखिए triangle D B E and triangle D E C, triangle D E C, ये दोनों ट्रायंगल है are on the same base, ठीक है, सेम बेस डी। जो देखो आप ट्रायंगल जो हमारा है, ट्रायंगल कौन सा, D B E, D B E and D E C, D E C दोनों का बेस हमारा क्या डी है, सेम बेस है ना, D same base and between the same parallel B C and D. अब दोनों का दोनों ट्रायंगल जो है, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल सेम बेस पे है और बिटवीन सेम पैरेलल लाइंस पे है। अगर ऐसा होता है तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। सो ट्रायंगल हमारा बी डी ई या डी बी ई लिख दो, यहाँ बी डी ई कर दो, ठीक है ना, बी डी ई है ना। Therefore area of triangle B D E वो इक्वल हो जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल डी ई से, ये इसकी प्रॉपर्टी है। बात समझ में आई? फिर से बताऊं, अगर मान लिया जाए ये दो लाइन, ये दो लाइन मेरा पैरेलल है, ठीक है, एक ट्रायंगल हमारा ये हुआ, इसको हमने बोल दिया ए बी सी, ये लाइन हमारा एल वन है, ये लाइन हमारा क्या है, ये लाइन हमारा एल टू है, और एक ट्रायंगल हमारा ए बी सी हो गया, और एक ट्रायंगल हमने सेम बेस ये लिया, ये है, और बेस हमारा क्या है, बी सी है, ठीक है ना, और हमने इसको मान लिया क्या, डी मान लिया। एक ट्रायंगल हमारा ए बी सी है, ए बी सी ट्रायंगल है, और एक ट्रायंगल हमारा क्या है, डी बी सी, एक ट्रायंगल हमारा क्या है, डी बी सी। ये दोनों ट्रायंगल का जो एरिया है ना, इसका भी एरिया इक्वल होगा इसके एरिया से। क्यों एरिया से इक्वल होगा कि दोनों सेम बेस पे है। देखो डी बी सी जो है इसका बेस भी क्या है हमारा बी सी है, और ए बी सी का बेस हमारा क्या है बी सी है, सेम बेस पे है और दोनों सेम पैरेलल लाइन के बीच में है। अगर ऐसा होता है तो ये दोनों ट्रायंगल जो होगा उसका एरिया इक्वल होगा, ठीक है। तो वही चीज़ तो यहाँ पे हुआ है, देखो ध्यान से, ठीक है ना। जो हमारा ये जो बी डी ई है ये वाला ट्रायंगल, और फिर ट्रायंगल डी ई सी, फिर डी ई सी ये वाला ट्रायंगल, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल सेम बेस और बिटवीन सेम पैरेलल लाइन, ये दोनों पैरेलल है ना, इसलिए दोनों ट्रायंगल हमारा क्या हो गया आपस में इक्वल हो गया, ठीक है ना। अब ये इक्वल हो गया है, इसके बाद अब आके देखें यहाँ पे, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे, हम लिख दिया फ्रॉम सिक्स एंड सेवन, सिक्स और सेवन में जहां पे हमारा ये है डी ई सी है, एरिया डी ई सी है ना, तो एरिया डी ई सी किससे इक्वल है B D B D E से, तो जहाँ पे एरिया डी ई सी है वहां पे हमने क्या लिख दिया बी डी ई लिख दिया। हमारा एरिया क्या था A D E, A D E है, नीचे में क्या है डी ई सी, डी ई सी किससे इक्वल है बी डी ई से, तो हमने इसके जगह पे बी डी ई लिख दिया, और ये किससे इक्वल है ए ई अपन में ई सी, ए ई अपन ई सी, इसको हमने एट मान लिया। Now from five and eight, five हमारा क्या है, फाइव हमारा ये है डी बी अपन में बी, ए डी अपन में डी बी। अब फाइव में एरिया हमारा क्या है ए डी ई और एरिया क्या है बी डी ई, यहाँ भी एरिया क्या है ए डी ई और एरिया क्या है बी डी ई, तो ये दोनों और ये दोनों सेम हो गया, और ये पूरा पार्ट इससे इक्वल, ये पूरा पार्ट इससे इक्वल, तो ये वाला पार्ट इससे इक्वल हो जाएगा ना, बात समझ में आई। तो इसलिए लिखा now from five and eight, five और एट से ये हमारा क्या इक्वल हो गया, और यही तो हमें प्रूफ करना था। देखिए क्या प्रूफ करना था, हमें करना था to prove A D upon में D B, A D upon में डी बी इक्वल टू में ए ई अपॉन में ई सी, ए ई अपॉन में ई सी, हेंस प्रूव्ड हो गया, ठीक है ना। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है, इसलिए मैं बार बार एक चीज़ को रिपीट करके बोल रहा था, ठीक है ना। रिपीट करके बोलना मकसद नहीं है, मकसद ये है कि आपकी जो मैं बता रहा हूँ ये बातें आपके माइंड तक पहुंच जाए, माइंड तक पहुंच जाएगा बस हो गया, यही इंपॉर्टेंट था, समझे कि नहीं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे नोट डाउन करना है, इसे नोट डाउन करने के बाद इसे नोट डाउन कर लें, ठीक है। आपको पूरा क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। उससे नोट डाउन करने के बाद देन आपको ये नोट डाउन करना है, ठीक है। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको कितनी बातें समझ में आई है, ठीक है ना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, ठीक है ना। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप खुद भी पढ़ें, दूसरों तक भी शेयर करें, ठीक है ना। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले। बेल आइकन प्रेस करने के बाद अगर ऑल का ऑप्शन आता है तो ऑल का ऑप्शन को क्लिक कर दें, ठीक है ना। class 10 की मैं कंप्लीट वीडियोज अपलोड कर रहा हूँ और सारे के सारे सिलेबस मैं कंप्लीट अपलोड करूंगा। अगर आप बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे, ऑल का ऑप्शन आता है उसको क्लिक कर लेंगे ना, तो मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसकी फर्स्ट नोटिफिकेशन आपके पास जाएगी, ठीक है। फिर आप उससे डायरेक्ट बेनिफिट्स ले सकते हैं, ठीक है। All the very best, good luck, take care, bye.